Hi my friends, so मेरा नाम है निशांत कुमार। सो इस वीडियो में हम बात करेंगे यार dfccil का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है, जिसमें हमको पता चला है नंबर ऑफ फॉर्म्स कितने अप्लाई हुए हैं, उस हिसाब से Cuttoff कितनी रह सकती है। ओके दोस्तों, इस वीडियो को आप एंड तक डिटेल में देखना, अच्छे से मैं आपको बताऊंगा कि अब एग्ज़ाम टाइम में दो महीना बच गया है, सो आपके मार्क्स इतने रहने चाहिए कि Cuttoff इतनी जा सकती है। ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों, आप मेरे पीछे देखते हैं समुंदर, ये जो समुंदर है वो इंडियन ओशियन है और इस वक्त मैं आया हूँ ऐसे ही घूमने के लिए। सो अब मैं ठहरा हूँ रेलवेज़ के हॉलीडेज़ होम में। मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकंड के लिए। सो दोस्तों, आ, वो तो है, वो जो है वो आप देख रहे हो रेलवे की बिल्डिंग है, ऑफिस बिल्डिंग है, एंड ये रेलवे के हॉलीडेज़ होम है जो कि एकदम सी फेसिंग है। आप यहाँ पे आ सकते हैं, अपना ट्रैवल प्लान कर सकते हैं, इनको बुक कर सकते हैं। सो, दोस्तों, अगर आप ऐसे चाहते हैं कि मैं इन हॉलीडेज़ होम के बारे में भी आपको डिस्कस करूं, दिखाऊं कि ये अंदर से कैसे दिखते हैं, how the sea facing, तो कमेंट्स में मुझे बताना, मैं एक वीडियो इस पर भी आप सबके लिए बना दूंगा। हाँ जी दोस्तों, हमारा मेन मुद्दा था कि Cuttoff कितनी जा सकती है। सो दोस्तों, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि कितने कितने फॉर्म्स फिल हुए हैं। देखिए एक बार, नहीं दिख, मतलब आपको क्या समुंदर दिख रहा है? अरे नहीं दिखेगा, अभी मैं लगा दूंगा ना एक वो फोटो लगा दूंगा एक, तो ये समुंदर की जगह वो वो दिखने लग जाएगा आप सबको। देखिए, हाँ दिखा, ये मैं कह रहा था। आप इसमें देखिए, Operation & BD में एक लाख चालीस हज़ार फॉर्म फिल हुए हैं एग्जीक्यूटिव में, और operation and BD junior executive में एक लाख छः हज़ार के आसपास फॉर्म फिल किए हैं। सो दोस्तों, दोनों में हालांकि ग्रेजुएशन अलाउड अलाउड था, बट कुछ स्टूडेंट्स ने, मैं मानता हूं कि तीस से चालीस हज़ार इसमें पॉपुलेशन जो है सेम है, बट कुछ स्टूडेंट्स को एग्जीक्यूटिव पोस्ट ही चाहिए थी, उन्होंने उस चीज़ के लिए अप्लाई नहीं किया है। Okay, that's it, no problem. So अगर मैं एग्जीक्यूटिव की बात करूं Operation & BD में, पिछले पेपर के अकॉर्डिंग अगर पेपर पिछला पैटर्न ही फॉलो करता है, सो मैं ये मानता हूं दोस्तों कि आपको टेस्ट सीरीज़ में मिनिमम 85 मार्क्स तो लाने चाहिए। That cut off कुछ भी हो 85 से तो अबव जाएगा ही जाएगा। अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं दोस्तों तो कोशिश कीजिए आपका हर बार मार्क्स 85 से ऊपर रहे। ये बात करें हम General की, अगर OBC है तो OBC का भी वेरी नियर रहता है यार, 83 से अबव तो रहना चाहिए, at least this is a minimum. अगर पेपर टफ होता है तो Cuttoff और भी नीचे आ सकता है एटीज़ के अराउंड, बट 85 83 तो आपको स्कोर करना ही पड़ेगा। अगर हम बात करें SC की तो 78 रिक्वायर्ड है SC से और 75 प्लस रिक्वायर्ड है ST से। जो स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं टेस्ट सीरीज़ से, मेक श्योर कीजिए इतना स्कोर वो करें। और एक और चीज़ दोस्तों, टेस्ट सीरीज़ लाइक हम देखते हैं हमारी प्रिपरेशन क्या है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स में, तो ऐसी टेस्ट सीरीज़ जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ज़्यादा उसको दे रहे हैं, सो लाइक टेस्ट बुक हो गया, तो टेस्ट बुक में आपको देखेगा नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स बहुत ज़्यादा है, तो उसमें आपको एक रियल रैंक पता चलेगा। अगर उसमें पाँच हज़ार छः हज़ार स्टूडेंट देख रहे हैं तो आप पाँच छः हज़ार स्टूडेंट, एक्चुअली क्या है ना, एक लाख साठ हज़ार, एक लाख चालीस हज़ार फॉर्म्स फिल किए हैं, पढ़ने वाले जो स्टूडेंट है ना टॉप क्रंच, वो पाँच हज़ार ही होते हैं, तो उन्हीं में कंपटीशन होता है। और हो सकता है वो पाँच हज़ार टेस्ट सीरीज़ भी दे रहे हो क्योंकि वो एस्पायरेंट है, सीरियस एस्पायरेंट है। सो आपको टेस्ट सीरीज़ देना चाहिए जिससे आपको पता चले कि आपका रैंक कितना और उस हिसाब से आपको सुधार करना चाहिए। और अभी से देना शुरू करो यार, पंद्रह अगस्त वगैरह से टाइम टेबल बनाओ, शेड्यूल बनाओ, सो दैट आप एक डेढ़ महीने में आपकी टेस्ट सीरीज़ से आप निखार भी कर लें। हफ्ते में दो टेस्ट दीजिए, तीन टेस्ट दीजिए और उनको सुधारिए और अपना मार्क्स को एटलीस्ट 85 तक रखिए। सो, दोस्तों आप टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं टेस्ट बुक का, मैं आपसे शेयर करता हूँ। अगर आप मेरा coupon code यूज़ करते हैं ए जी टेन तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिलेगा, that is thirty percent less, two seventy की आपको ये टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। और ये लाइफ टाइम के लिए पास है यार, ये dfccil तो है ही है इसमें, बाकी आने वाले और भी रेलवे एग्जाम्स या फिर और भी SSC एग्जाम्स वो सब भी आपको इसमें मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों S&T के बारे में। मैं खुद S&T ग्रेजुएट हूँ, मैं खुद इलेक्ट्रॉनिक्स से बीटेक किया है मैंने, और मेरे टाइम पे भी अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड फॉर्म फिल हुए थे, उतने ही फॉर्म अब फिल हुए हैं। बट क्या हुआ था दोस्तों, मेरे टाइम पे ना एग्ज़ाम बहुत टफ आ गया था, वो इतना टफ आ गया था कि Cuttoff सिक्सटी एट पे रह गई थी। तो मैं प्रज्यूम करता हूँ, एज्यूम करता हूँ कि इस बार इतना टफ तो नहीं आना चाहिए एग्ज़ाम को, उससे थोड़ा सा ईजी रहेगा तो मार्क्स बढ़ेगा। तो मैं सोच रहा हूँ कि ECE की Cuttoff जो है अबाउ सेवेंटी फाइव तो रहेगी, सेवेंटी एट के आसपास रहेगी फॉर General, सेवेंटी फाइव के आसपास रहेगी OBC, और अगर आप SC ST हैं तो आप कोशिश कीजिए सेवेंटी टू से ज़्यादा मार्क्स ला ही रहे हों। आप प्लीज़ टेस्ट सीरीज़ में इंश्योर कीजिए आपका इतना परफॉर्मेंस मिनिमम रहना चाहिए, so that you can improve yourself and get a good rank और सिलेक्शन मिल जाए। अगर आप इससे कम स्कोर कर रहे हैं तो दोस्तों आप गलत डायरेक्शन में मेहनत कर रहे हैं, सही डायरेक्शन में प्लीज़ आप मेहनत कीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को फॉलो कीजिए और बार बार आप उसको रिवाइज़ कीजिए। मिस्टेक्स को कम, बार बार रिवाइज मिस्टेक्स को कम करने से दो चार मार्क्स तो वैसे ही आपके इंक्रीज हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको एक छोटा सा मैसेज क्लियर हो गया हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।